हेलो दोस्तों, मेरा नाम तौफीक है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा copy paste करना। ठीक है, ये बहुत अच्छा काम है। आप फीमेल है या मेल है, बहुत अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं copy paste करके। ठीक है, तो आपको जस्ट copy paste कैसे करते हैं वो मैं आपको समझा देता हूँ। ठीक है, बहुत आसान तरीका है। जैसे मैंने अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर ये डॉक्यूमेंट्स वर्डपैड यानी कि ओपन कर लिया है यहाँ पे। ठीक है, मैंने यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है, internet marketing is the component marketing that uses the internet and old base best digital technologies such as desktop computers. ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पे लाइन लिखी हुई है डिजिटल मार्केटिंग के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप इसको copy paste कैसे कर सकते हैं दूसरी जगह पे, तो आपको सिंपल या तो आप यहाँ से आ, लगता है थोड़ा स्मॉल दिख रहा है तो इसका साइज़ मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा माउस के थ्रू। ठीक है, या फिर मैं आ, सिंपल एक काम करूँगा अपने कीबोर्ड के थ्रू। ठीक है, कीबोर्ड के थ्रू आप इसको करेंगे control plus A, control plus A से देखिए वो सिलेक्ट हो गया है, जो टेक्स्ट मेरे पास में है वो सारा पैराग्राफ सेलेक्ट हो गया है। ठीक है, अब मैं जाऊँगा यहाँ पे, यहाँ पे आ, इसका जो साइज़ है वो मुझे चेंज करना है। मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसको ट्वेंटी, ट्वेंटी में ये थोड़ा लार्ज साइज़ में आ गया। ठीक है, अब आ, लगता है कंफर्टेबल होंगे, ये दिख भी रहा होगा आपको। अब करना क्या है, या तो आप इसको अपने कीबोर्ड के थ्रू कॉपी कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले कीबोर्ड के थ्रू मैं आपको बता देता हूँ, शॉर्टकट रहेगा। मेरे पास में ये कीबोर्ड है। ठीक है, कीबोर्ड में आपको कंट्रोल प्लस ए सेलेक्ट करना है, प्रेस करना है। ठीक है, तो मैंने यहाँ से कंट्रोल प्लस ए प्रेस किया, जो पैराग्राफ है वो सेलेक्ट हो गया। अब आपको कंट्रोल प्लस सी प्रेस करना है। इससे क्या होगा, कंट्रोल प्लस सी से आपका जो पैराग्राफ है वो कॉपी हो गया है, जो कमांड है वो कंप्यूटर को चली गई है। अब आपको करना क्या है, अपना माउस उठाना है और माउस उठा के आपको जहाँ पे भी पेस्ट करना है। ठीक है, सपोज़ दैट मैं यहाँ से आ, इसको थोड़ा सा एंटर करके आगे इसको यहाँ पे पेस्ट करूँगा, राइट। तो मुझे क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल मैं प्रेस करूँगा, कंट्रोल कंट्रोल प्लस वी। ठीक है, देखिए पेस्ट हो गया है। जितनी बार भी मैं करता जाऊँगा कंट्रोल वी कंट्रोल वी, ये उतनी बार पेस्ट होता जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये तो रहा कीबोर्ड के थ्रू, ये बहुत आसान है।
ओके, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। मान लीजिए इसी को ही कहीं दूसरी जगह पे आपको पेस्ट करना है, किसी भी अलग फाइल में या अलग किसी भी स्टिकी नोट्स पे आपको इसको पेस्ट करना है। तो मैंने इसको तो कॉपी तो किया हुआ ही है, वो कमांड ऑलरेडी कंप्यूटर को दी हुई है। तो अब मैं इसको यहाँ से मिनिमाइज़ करूँगा। ये है मेरे पास में स्टिकी नोट्स, ठीक है। ये स्टिकी नोट्स यहाँ से जनरेट होता है, या अगर आपको नहीं पता है इसके बारे में तो आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे यहाँ पे सर्च बार में जाएंगे और स्टिकी नोट्स लिखेंगे, ठीक है। स्टिकी नोट्स इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगा। आप यहाँ पे माउस के, मैं यहाँ पे माउस के थ्रू बता देता हूँ आपको, अपने माउस का राइट क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए पेस्ट का ऑप्शन आ रहा है। पेस्ट पे आपको सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पे ये आपका जो पैराग्राफ है वो पेस्ट हो गया है, ठीक है गाइस। और इस तरीके से आप copy paste कर सकते हैं, राइट। और एक और मैं चीज़ बता देता हूँ, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे ये copy paste कर दिया है, ठीक है। आप चाहते हैं ये copy paste, आ, मैं एक और बार कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैंने दो बार कर दिया copy paste इसको, राइट। ये दो बार copy paste हुआ है। तो मैं चाहता हूँ कि मेरा ना हाँ कीबोर्ड के थ्रू ही एक ही copy paste रहे ये, ये वाला मैं इसको रिमूव करना चाहता हूँ। या तो आप इसको सिंपल सेलेक्ट करके यहाँ से अपने माउस के थ्रू इसको हटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, राइट। या फिर यहाँ से आपको करना क्या होगा, सिंपल अपने कीबोर्ड से कंट्रोल जेड प्रेस करना है, control plus Z, control plus Z, तो वो अंडू हो जाएगा। अंडू का मतलब ये होता है कि आपने जो पेस्ट किया है, जो आपने राइट डाउन किया है, वो अंडू हो गया, यानी कि हट गया है, ठीक है, कंप्यूटर स्क्रीन से। तो बहरहाल उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग videos हम लाते रहेंगे अपने चैनल पर। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टाटा, टेक केयर, बाय।